The component model of parenting, CMP. According to CMP, ये जो मॉडल है, जो ज़िंदगी के पहले तीन महीने हैं बच्चे के, वो रिलेशनशिप बनाने में बहुत अहम है और उसमें दो बेसिक चीज़ें, एक है वार्म और एक है कंटिंजेंसी। वार्म से हम सब वाकिफ़ हैं, ऐसी टच देना, प्यार देना, प्यार का इजहार करना, बॉडी कांटेक्ट, छूना, सहलाना, गोद में लेना, इससे बच्चे की जो इमोशन रेगुलेशन है, उसके जज्बात जो हैं वो परवान चढ़ते हैं और ये सोशल और इमोशनल डेवलपमेंट में बहुत अहम है। ये देखिए कि टच, केयर, करीब होना, उनके साथ जो इमोशंस का इजहार है वो बच्चा उसको कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है, और ये हमारे ही नहीं तमाम कल्चर्स में पाया जाता है। ये एक सिमिलैरिटी है। इससे एल्ट्रुइज्म और शेयरिंग की डेवलपमेंट भी होती है, यानी कुर्बानी देना, शेयर करना चीज़ें और दूसरों की मदद करना। एल्ट्रुइज्म का मतलब होता है लोगों की मदद करना बेलौस होकर। इसके ज़रिए आपकी सोशल जो झिझक है वो दूर होती है। आप कॉपी करते हैं कि अगर कोई मदद कर रहा है तो मैं भी मदद करूं, और देने और लेने का जो मिजाज है वो बनता है बच्चों का। कंटिजेंसी ये होती है कि यानी आपका जो बिहेवियर है वो इस पे डिपेंड करता है कि किसी की ज़रूरत किस तरह पूरी की जा रही है। इससे बिहेवियर की शक्ल बनती है, सेंस ऑफ सेल्फ बनता है इन्वेंसी में। बच्चा जो है वो जो डेवलप हो रहा है वो देना और लेना सीखता है, यानी रेसिप्रोकेट। अब एक बड़ी बच्ची है, वो एक छोटी बच्ची को, उसको खुद ब खुद ये पता है, किसी ने बताया नहीं कि ये छोटी बच्ची जो है वो निपल मुंह में लेती है और वो उसकी अपनी तरफ से हेल्प कर रही है कि मैं इसके मुंह में दे दूं। इसमें ना सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन भी बनती है, यानी वो शामिल कैसे होना है, मिल के किसी एक्टिविटी में एक एक दूसरे का साथ किस तरह दें।